उत्तर प्रदेश की हरदोई पुलिस ने हाईवे पर वाहनों से लूटपाट करने वाले गिरोह का पर्दाफाश किया है। पुलिस ने 5 आरोपियों को गिरफ्तार भी किया है। आपको बता दें कि कोतवाली देहात और सर्विलांस टीम ने आरोपियों को काबू किया है। प्रभारी निरीक्षक कोतवाली देहात रंधा सिंह व सर्विलांस प्रभारी सुनील कुमार सिंह के नेतृत्व में बीती रात हरदोई से शाहजहांपुर मार्ग पर चौपाल सागर के पास हाईवे पर वाहनों आदि से लूटपाट करने वाले 5 आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। आरोपियों के पास से मोबाइल, बैटरी व नकदी भी बरामद की गई। पकड़े गए व्यक्ति में से एक कन्नौज तथा 4 जनपद हरदोई के रहने वाले हैं। आरोपियों में संदीप कुमार उर्फ मोन्टू, रोहित कुमार उर्फ सन्नी, कुलदीप तथा मोहित उर्फ लुक्का शामिल है। सभी ओमपुरी कोतवाली देहात के रहने वाले हैं। मामले का खुलासा करते हुए अपर पुलिस अधीक्षक अनिल कुमार यादव ने मीडिया को बताया कि थाना कोतवाली देहात और सर्विलांस टीम के द्वारा नानकगंज झाला क्षेत्र में हुंडई शोरूम के पास राहगीरों से हुई लूटपाट की घटना के अलावा शाहजहांपुर रोड पर गांव अटवा असी गांव के पास खड़े ट्रक व थाना शाहाबाद क्षेत्र में हाईवे पर खड़े 2 ट्रकों की लूटपाट की घटना का अनावरण किया गया। उन्होंने बताया कि कोतवाली देहात पुलिस व सर्विलांस टीम को इस सफलता के लिए पुलिस अधीक्षक अमित कुमार द्वारा 10,000 रुपए का इनाम की घोषणा की गई है। हरदोई से संवाददाता शाहिद अली की रिपोर्ट।
आज रात में शाहजहांपुर रोड पर सर्विलांस और कोतवाली देहात निरीक्षक द्वारा 5 लोगों को गिरफ्तार किया गया ग्राम हर्रैया के पास से, जिसमें इनसे पूछताछ पर इन्होंने बताया कि शाहाबाद में 2 ट्रक लूट और एक कोतवाली देहात में जो ट्रक लूट हुई थी 15 दिन पहले, उसमें लोग सम्मिलित थे। लूट में जो माल है 5,900 रुपये, 3 मोबाइल और एक टूटा हुआ मोबाइल इनसे बरामद हुआ है। निश्चित ही इसमें एक और जो मुलजिम है कोतवाली देहात में जो डकैती पड़ी थी रोहित, उसको भी पुलिस ने गिरफ्तार किया इस घटना में। और इससे इन अपराधियों की गिरफ्तारी से आम जनमानस में पुलिस की इच्छा भी सुधरेगी और अपराधियों को रोकथाम लगेगी। पुलिस की इस कार्रवाई के लिए पुलिस अधीक्षक द्वारा 10,000 रुपये का इनाम पुलिस टीम को दिया गया।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड Subscribe करें। धन्यवाद।